हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका smart movies walk चैनल में और आज हम review करने वाले हैं sooryavanshi. तो sooryavanshi लगभग डेढ़ साल पहले रिलीज़ होने वाली थी, लेकिन पेंडेमिक की वजह से रिलीज़ नहीं हो पाई और इसको आगे बढ़ा दिया गया। और अच्छी बात भी है क्योंकि बड़ी फिल्म थी और पेंडेमिक में इसका अच्छी अच्छी फिल्में डूब गई तो ये भी डूब जाती। तो खैर, अब थोड़ी सी सिचुएशन इंडिया में कंट्रोल है तो इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ किया गया है और सभी जगह ऑलमोस्ट थिएटर ओपन हो चुके हैं। तो <clears throat> अच्छी बात है कि इस बड़ी मूवी को बहुत टाइम बाद डायरेक्ट थिएटर पर रिलीज़ किया गया और ना कि अदर प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ किया गया। तो सभी कुछ आपको बताएंगे इस वीडियो में कि sooryavanshi कैसी मूवी है और आपको देखनी चाहिए नहीं देखनी चाहिए, किन लोगों को देखनी चाहिए नहीं देखनी चाहिए। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दिए, उससे हमारे review जो है वो आपको डायरेक्ट सबसे पहले मिलेंगे। तो आइए आपका टाइम ज़्यादा ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं review और बताते हैं आपको sooryavanshi के बारे में। sooryavanshi, इसकी जो लेंथ है वो लगभग दो घंटे पच्चीस मिनट की है और इसमें लीड रोल में है akshay kumar, खिलाड़ी akshay kumar और कैटरीना कैफ, गुलशन ग्रोवर, जैकी श्रॉफ, बहुत लंबी लिस्ट है। और गेस्ट अपीयरेंस में है इसमें जो पैकेज है, सरप्राइज पैकेज में है आपके ranbeer singh एंड ajay devgan. तो एक्चुअली में जो सरप्राइज पैकेज इसमें रखा गया है, एक्चुअली में वो सरप्राइज पैकेज तो रहा ही नहीं क्योंकि उनको रिवील ट्रेलर में ही कर दिया था। अगर मैं शॉर्ट वर्डों में आपको बताना चाहूँ कि ये मूवी कैसी है तो ट्रेलर आपने देखा है तो ऑलमोस्ट पूरी मूवी की जो कहानी है वो एक तीन मिनट के ट्रेलर में इसकी बता दी गई है। कोई ज़्यादा बढ़ चढ़कर इसकी मूवी में ज़्यादा कुछ है नहीं, जो कुछ था वो ट्रेलर में ही बता दिया गया था। अब बात करते हैं कि ये मूवी किन लोगों को देखनी चाहिए और किन लोगों को नहीं देखनी चाहिए। तो मैं अगर कहूँ तो ये जो मूवी बनी है सिर्फ और सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए बनी है जो मास मसाला मूवीज़ देखना पसंद करते हैं, जो बिल्कुल भी बिना सिर के और बिना दिमाग के मूवीज़ को देखना पसंद करते हैं। अगर आप मूवी में लॉजिक ढूंढना शुरू करेंगे और डीपली मूवी को देखना शुरू करेंगे और उसमें कमियां निकालना शुरू करेंगे तो आपके लिए ये मूवी बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसमें इतनी ज़्यादा कमियां हैं इस मूवी में कि अच्छा मूवी देखने वाला बंदा इस मूवी को हज़म नहीं कर पाएगा। एक अच्छी मूवी के लिए कहानी चाहिए होती है, अच्छा डायरेक्शन चाहिए होता है, अच्छा परफॉर्मेंस चाहिए होता है, अच्छी कास्टिंग चाहिए होती है और अच्छा एक्शन चाहिए होता है, उसके अलावा अच्छी कॉमेडी चाहिए होती है। लेकिन मैं अगर इस मूवी की बात करूं तो इसमें से कहानी मिसिंग है, इसमें से अच्छा डायरेक्शन मिसिंग है, ठीक ठाक डायरेक्शन है इसमें। अगर बात करूं एक्शन तो एक्शन अगर रोहित शेट्टी की फ़िल्में होती हैं वो एक्शन के लिए जाना जाती जानी जाती हैं और कारें उनकी हवा में उड़ती हैं। इस बार हवा में तो नहीं उड़ी हैं ज़्यादा, लेकिन फिर भी एक्शन मुझे इसका बिल्कुल ऐसा लगता है बचकाना। और जहाँ ये शूट फायर से, बंदूक से शूटिंग वगैरह जो भी होती है वो भी मुझे बिल्कुल ऐसी लगती है फेक तरह की कि मज़ा ही नहीं आता कि जिस तरह से एक्चुअल में होनी चाहिए वो नहीं होती है। बात करें कॉमेडी की तो कॉमेडी इस मूवी की ठीक ठाक है, लेकिन कुछ जगह ऐसा लगता है कि फालतू की कॉमेडी डाल दी है जहां बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं थी कॉमेडी की, वहां पे भी इन्होंने ज़बरदस्ती की कॉमेडी डाल दी है। क्योंकि जो मूवी की कहानी एक्चुअली में हमें दिखाई गई है वो आतंकवादियों पे दिखाई गई है, स्लीपर सेल्स पे दिखाई गई है। तो इस तरह की कहानी बहुत ही ज़्यादा सीरियस और बहुत ही अहम टॉपिक पे बनती है, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने कॉमेडी डालने की कोशिश की है तो वो बिल्कुल भी सूटेबल कहानी को होती नहीं है। बात कर लेते हैं सभी कैरेक्टर के परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पे akshay kumar अपना ठीक ठाक परफॉर्मेंस देते हुए नजर आते हैं। बात करें विलन्स की तो उसमें जैकी श्रॉफ और गुलशन ग्रोवर का भी रोल जो है वो ठीक ठाक ही है। उसके अलावा बात करें हम हमारे गेस्ट अपीयरेंस की ranbeer singh की, तो वो एकदम से एंट्री मारते हैं, लेकिन वो अपनी परफॉर्मेंस में उनकी दमदार नहीं दिखाई देता। और आ, मुझे दोनों से मतलब जेन्युइनली बताऊं तो दोनों से ज़्यादा जब एंट्री होती है हमारे ajay devgan Singham की तो वो ज़्यादा बेटर लगते हैं मुझे पुलिस के रोल में, और उनका रोल थोड़ा ठीक लगता है मुझे, लेकिन छोटा सा रोल है, छोटा सा गेस्ट अपीयरेंस है, लेकिन वो ठीक लगता है। बात करें हमारी लीड एक्ट्रेस कैटरीना कैफ की, तो कैटरीना कैफ को करने के लिए इस मूवी में ज़्यादा कुछ था नहीं, लेकिन उन्होंने टिप टिप बरसा पानी में आग ही लगा दी थिएटर में। इतनी ज़बरदस्त वो लगी है इस गाने में कि आपको हॉल पे देखने के बाद मज़ा ही आ जाएगा। इसके अलावा मैं एक और इसके एक लूज पॉइंट की बात करूं जो कि बहुत ही ज़्यादा सर के ऊपर से निकलता है और इरिटेटिंग भी लगता है कि एंड में ajay devgan, ranbeer singh और akshay kumar तीनों होते हैं और कैटरीना कैफ को एक बम की बेल्ट बना दी जाती है। उस बेल्ट में, उस बम में जो टाइमिंग होती है वो एक मिनट समथिंग की होती है और तीनों लोगों को कॉमेडी सूझ रही होती है और अलग-अलग तीनों लोग अपनी अपनी बकचोदियाँ करने लगते हैं और उस बम को निकालने में लेट करते हैं। तो वहाँ पे ये कॉमेडी और ज़बरदस्ती की कॉमेडी घुसी हुई तो लोगों को हज़म नहीं होगी। और मुझे तो बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग लगा वो कि और वहाँ पे ranbeer singh फालतू में बोलने लगते हैं और बहुत ही ज़्यादा मतलब सिचुएशन देखिए आप कि लड़की के ऊपर बम लगा हुआ है, एक मिनट का टाइम है और उन लोगों को तीनों को कॉमेडी सूझ रही है। पता नहीं कैसी सिचुएशन डायरेक्टर ने किस तरह का डायरेक्शन किया है जो इस चीज़ को नहीं देख पा रहे और पता नहीं क्या पब्लिक को दिखाना चाह रहे थे, तो वो बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग था इस मूवी में। उसके अलावा अगर बात करें क्रिटिक्स की, क्रिटिक्स ने इस मूवी के बारे में क्या कहा है, तो ज़्यादातर क्रिटिक्स जो हैं इंडिया के वो दो तरह से मूवी को जज करते हैं कि एक सीरियस मूवी और एक मास ऑडियंस मसाला मूवी। तो अगर कहे जाए तो कुछ क्रिटिक्स ने इसको सही कहा है क्योंकि mass audience movie mass audience की मूवी है, और कुछ क्रिटिक्स ने इसको बिल्कुल ही डम बोला है। तो अगर बात करें मेरी कि मुझे ये मूवी कैसी लगी, तो गाइज़ पर्सनली मैं जो हूँ बहुत ही अच्छी मूवीज़ देखना पसंद करता हूँ और लॉजिकल मूवीज़ देखना पसंद करता हूँ। फिर भी अगर आप हॉल पे जा रहे हैं इसको देखने के लिए, बहुत दिनों बाद एक बॉलीवुड की बड़ी फिल्म रिलीज़ हुई है और बिल्कुल मास मसाला मूवी है। अगर आप जाएंगे तो थोड़ा बहुत तो आपको कॉमेडी से हंसाने में ये मूवी कामयाब रहेगी, आपके पैसे बर्बाद नहीं होंगे। अगर आप मास मूवीज़ देखना पसंद करते हो तो आप इस मूवी को देख सकते हो। तो इसको मैं रेटिंग करना चाहूँगा 4.5 स्टार आउट ऑफ 10, because क्योंकि इतना सीरियस टॉपिक था आतंकवादी और स्लीपर सेल्स का, जिस पे बहुत ही सीरियस मूवी बनाई जाती, लेकिन उसके साथ साथ ज़बरदस्ती की कॉमेडी इसमें डाली गई है जो कि बिल्कुल ही अनएक्सेप्टेबल है। तो इसकी वजह से ही मैं इसको इतने स्टार ही दे पाऊँगा। और मास मूवीज़ देखना अगर पसंद करते हैं तो आप इसको वन टाइम वॉच कर सकते हैं। तो गाइज़ ये था मेरा review sooryavanshi के लिए। अगर आपको मेरा review ज़रा ही पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइए। और मैं समझ सकता हूँ कि बहुत से लोगों को मेरा review पसंद नहीं आया होगा जो akshay kumar के फ़ैन है, तो कोई बात नहीं, हम तो बिल्कुल जेन्युइन review करते हैं। अगर मूवी पसंद आती है तो बताते हैं, और ये मेरा अपना ओपिनियन है, बहुत से लोगों को ये मूवी पसंद भी आ सकती है। तो गाइज़ अगर आपने ये मूवी देख ली है तो आपको ये मूवी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर ज़रूर बताएं। और अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, वीडियो को लाइक कर दिए और साथ में नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दिए। उससे हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन जो है आपको डायरेक्टली मिलेंगे। और देखते रहिए smart movies walk चैनल, और बहुत सारे कंटेंट हमारे चैनल में हैं और भी रिव्यूज़ हमारे चैनल में हैं, तो उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। देखते रहिए smart movies walk. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।